हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही Phonepe ऐप पर कैसे Account बना सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, Phonepe पर Account बनाना बहुत ही सिंपल है। आप सिर्फ दो से तीन मिनट के अंदर ही आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही Phonepe पर एक कंप्लीट Account बना सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, कुछ लोग क्या करते हैं, सिर्फ अपने मोबाइल नंबर को डालते हैं और उसके बाद में Phonepe ऐप जो है ये लॉगिन हो जाता है और वो लोग समझते हैं कि Account हो गया है, ठीक है। लेकिन दोस्तों, Phonepe account इसी तरह नहीं होता है। अगर आप कम्प्लीटली एक Phonepe account बनाना चाहते हैं तो उसमें आपको केवाईसी डालना होगा, ईमेल आईडी को वेरीफाई करना होगा, अपने Bank account को ऐड करना होगा, बहुत सारा process है, ठीक है। तो दोस्तों, अगर आपको Phonepe पर एक कंप्लीट Account बनाना है तो मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो सबसे पहले तो दोस्तों, आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में Phonepe ऐप का लिंक मिल जाएगा। जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको डायरेक्ट प्ले स्टोर पर लेके आएगा। तो प्ले स्टोर पर आने के बाद में सबसे पहले आपको Phonepe को अपने फ़ोन पर इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों, यहाँ पर मेरा जो Phonepe है ये इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल होने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ओपन, तो यहाँ पर आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। जो भी मोबाइल नंबर आपके बैंक के साथ लिंक है उसी मोबाइल नंबर को आपको यहाँ पर डाल देना है। तो मोबाइल नंबर डालने के बाद में यहाँ पर आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ परमिशन मांगेगा, उसको यहाँ पर अलाउ करना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, इस ओटीपी को यहाँ पर डालना है, ठीक है। यहाँ पर अगर आपका सिम इस मोबाइल नंबर पर है तो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा, अगर डिटेक्ट नहीं करता है तो यहाँ पर ओटीपी डालना है। ओटीपी डालने के बाद में यहाँ पर आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। यहाँ पर भी कुछ परमिशन मांगेगा, उसको यहाँ पर आपको अलाउ अलाउ करना है। और उसके बाद में यहाँ पर आपका जो Phonepe है ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा प्रोफाइल का आइकॉन, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक पेंसिल का आइकॉन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फुल नेम, तो यहाँ पर आपका जो भी फुल नेम है उसी नेम को आपको यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर नीचे आपको एक ईमेल आईडी डालना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपडेट चेंज पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपने जो भी ईमेल आईडी डाला है उसको वेरीफाई करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी पर एक कोड जाएगा, इस कोड को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको कन्फर्म पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका जो ईमेल आईडी है ये वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद में यहाँ पर आप कैमरे के आइकॉन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अगर आप चाहे तो एक प्रोफाइल पिक्चर भी अपलोड कर सकती हैं। तो यहाँ पर आप प्रोफाइल पिक्चर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अपलोड, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका एक प्रोफाइल पिक्चर भी सेट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपको केवाईसी डिटेल्स डालना होगा, तो यहाँ पर आप कंप्लीट नाउ पर क्लिक करेंगे।
और यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा डॉक्यूमेंट टाइप, तो यहाँ पर आपको चेंज पर क्लिक करके आपको यहाँ पर चेक करना है कि आपके पास क्या डॉक्यूमेंट है, ठीक है। जो भी डॉक्यूमेंट को आप यहाँ पर देना चाहती हैं आप उसको यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप इस डॉक्यूमेंट का नंबर को डालेंगे और यहाँ पर आप इस डॉक्यूमेंट पर आपका जो भी नाम है उसी नाम को डालेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो केवाईसी डिटेल्स है ये भी वेरीफाई हो चुका है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपको बैक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका Phonepe account जो है ये कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर आपको Bank account add करना होगा, इसलिए यहाँ पर आप Add bank account पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर बैंक लिस्ट ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर इस लिस्ट से आप जो भी Bank account को ऐड करना चाहती है उसी बैंक का नाम को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप चाहे तो सर्च भी कर सकती हैं। उसके बाद में यहाँ पर आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर आएगा, ये भी ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। तो यहाँ पर आपका बैंक डिटेल्स देखने को मिलेगा और नीचे यहाँ पर आपको एक यूपीआई आईडी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको प्रोसीड टू ऐड पर क्लिक करना है। तो उसके बाद में यहाँ पर आपको एक upi pin set करना है। तो यहाँ पर आप सेट यूपीआई पिन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका जो भी एटीएम कार्ड है उसी एटीएम कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट नंबर आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपका एटीएम कार्ड का जो एक्सपायरी डेट है उसी डेट को आपको यहाँ पर नीचे डाल देना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। यहाँ पर ये जो ओटीपी है ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। तो यहाँ पर नीचे आपको एक यूपीआई पिन बना लेना है। यहाँ पर आप जो भी यूपीआई पिन बनाएंगे उसी यूपीआई पिन को यहाँ पर आपको नीचे फिर से कंफर्म करना है, फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो यूपीआई पिन है ये सक्सेसफुली सेट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं अपना Bank account बैलेंस को चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा चेक बैंक बैलेंस, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपका जो भी बैंक है उसी बैंक का नाम देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपका जो भी यूपीआई पिन है उसी यूपीआई पिन को डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको Bank account बैलेंस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरा जो Bank account बैलेंस है यहाँ पर हमको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह आप बहुत ही आसानी से Phonepe पर एक कंप्लीट Account बना सकती हैं और आप अपने Bank account को भी ऐड कर सकती हैं, ठीक है।